क्या अब अयोध्या में लेंगे कलकी अवतार? क्या कल युक के अंत का आरंभ अयोध्या नगरी से होगा? अयोध्या में अब भगवान श्री राम का मंदिर बन चुका है, 22 जनवरी को पहले ही प्राण प्रतिष्ठा भी हो चुकी है. अब धीरे-धीरे मंदिर के दूसरे और तीसरे मंदिल का काम भी चल रहा है, लेकिन एक सवाल जो सबके मन में उठ रहा है कि क्या रामराज आने के साथ होने वाला है? अयोध्या में कलकी अवतार का जन्म आखिर भविश्य मालिका इस बारे में क्या कहती है? क्या श्रीराम की अयोध्या वापस आने के साथ कलकी अवतार के जन्म लेने की भविश्यवानी सच होने वाली है? क्या अयोध्या में अब कलकी अवतार का जन्म होगा और रामराज में ही नारायन कलकी रूप में अवतरित होंगे? क्या कल युग में श्रीराम ही नारायन के कलकी अवतार हैं आखिर क्या है इसका पूरा सच इस वीडियो में आज हम जानेंगे तो अगर आप भी जानना चाहते हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहे दोस्तों दे हिंदू 71 यूट्यूब चैनल को आपके सपोर्ट की आवश्यक्ता है हमें सब्सक्राइब किये बिना मत जाईएगा और वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा शास्त्र कहते हैं कि जब जब धर्ती पर पाप बढ़ता है तब तक नारायन किसी ना किसी रूप में धर्ती पर अवतरित जरूर होते हैं आज से 500 साल पहले एक महान संत हुआ करते थे जिनका नाम था संत अच्युता नंद दास जिन्होंने अपने जीवन में किताबें लिखी और इन किताबों में से एक थी भविश्य मालिका और इस भविश्य मालिका में भविश्य में होने वाली कई सारी घटनाओं के बारे में लिखा हुआ है जिनमें से कल युग से जुड़ी हुई भविश्यमालिका बताती है कि कल युग का अंत कैसा होगा और कैसे एक नया युग यानी सत युग का प्रारंभ होगा। श्रीराम भी नारायन के ही अवतार हैं। उनका फिर से अयोध्या नगरी में वापस आना नारायन जी की कल की अवतार का ही आने का संकेत है। और भगवान श्री कृष्ण अवतार लेकिन कल युग में जो दस्वां अवतार लेंगे वो कोई और नहीं बलकि नारायन के दस्वें अवतार भगवान कल की होंगे। रखा है। वहीं श्रीमत भागवत महापुराण में लिखा हुआ है कि भगवान कल की अवतार कल युग के अंत और सत युग के संधिकाल में ही ले लेंगे। चमचमाती हुई तलवार होगी। साथ ही वो सफेद घोडे पर सवार होकर युथ में विजय के लिए निकलेंगे। लेकिन कुछ संगठनों का दावा है कि कल की अवतार के जन्म का वक्त नजदीक है। कुछ का तो दावा यह भी है कि कल की अवतार हो चुका है। उत्तर प्रदेश में सक्रिय कल की संगठन का दावा भी है कि कल की अवतार के प्रकट होने का समय बेहद नजदीक है। यह संगठन अयोध्या की श्रीराम ट्रस्ट से भी जुड़ा हुआ है। इन लोगों का मानना है कि देवी जगत में कल की अवतार हो चुका है और उनकी महान शक्तियां जगत में उनके भक्तों की रक्षा के लिए चारों और फैल चुकी है। बस उनका केवल प्रकट होना ही रह गया है। और इसका तारकिक आधार यह है कि अवतार किसी समय सीमा में बंधा हुआ नहीं होता। अब आप सोचेंगे कि क्या कल्युक खत्म हो चुका है तो आपको बता दें कि शास्त्रों के अनुसार कल्युक 4,32,000 वर्षों का है। शास्त्रों की माने तो कल्युक का केवल प्रथम चरण चल रहा है। कल्युक की शुरुआत में हुई थी जब पांच ग्रह मंगल, बुद्ध, ब्रहस्पतिवार और शनीमेश राशी पर 0 डिग्री पर थे। कहते हैं कल्युक की 5,119 वर्ष बीत चुके हैं और 4,26,881 वर्ष अभी भी बाकी हैं। अभी से ही कल्की जयंती मनाई जा रही है। कल्की अवतार के जन्म के बारे में बहुत से पुराणों और शस्त्रों में भी लिखा हुआ है। शस्त्रों के अनुसार सावन मास के शुक्ल पक्ष की छे तारीख को नारायन का कलकी अवतार होगा यही कारण है कि सावन मास के छे तारीख को कलकी जयनती मनाई जाती है कलकी अवतार के जन्म के समय जो ग्रहों की जो स्थिती होगी उसमें चंद्रमा कुम्भ राशी में होगे और सूर्यतुला राशी में होगे और शनी अपने उच्च राशी तोला में और गुरु अपने सर्वोच राशी में विराजमान होगे तब भगवान कलकी का जन्म होग और पापियों का सर्वनाश करके कल युक का अंत करेंगे और सतयुक की स्थापना करेंगे तो दोस्तों फिलहाल आज के लिए बस इतना ही अगर ये विडियो आपको अच्छी लगी हो तो कॉमेंट में जैश्री हरी विश्णु जरूर लिखें धन्यवाद